नवाश्कार दोस्तों आपका बहुत-बहुत स्वागत है मैं हूँ जीते इन शुकला आप देख रहा है डिस्टर डवाइस मैं आपके साथ हूँ एक स्पिसल सेशन में जिसमें हम लोग बात करेंगे 25 most important questions की जो बार-बार क्या हुए है आए हैं और आज का topic है Indian currency जीहां भार कुछे गए हैं तो उससे related questions इस सेशन में हम लोग discuss करेंगे जल्दी से वीडियो को लाइक कर दीजेगा शेयर कर दीजेगा साथी साथ जिल लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब कर लिजेगा जिससे आपको ट्रिपल सी से related जो भी लेटेस्ट ठीक है तो वहां पर आपको PDF और नोट्स मिलते रहेंगे समय समय पर तो चलिए स्टार्ट करते आज का सेशन और देखते हैं question number first इस सेशन में बस आपको एक चीज़ करनी होगी ध्यान से सुनते जाईएगा नोट्स बनाने हो तो एक बार सुनने के बाद अगली बार वीडियो देखकर आप क्या कर सकते हैं नोट्स बना सकते हैं और PDF तो इसका आपको टेलीग्राम पर मिल ही जाएगा question number first 50 रुपीज नोट का कलर क्या होता है A option bright yellow B option stone grey C option magenta D option fluorescent blue तो बिल्कुल ध्यान रखिएगा इसका right answer D होगा 50 रुपे की जो नोट होती है 50 रुपीज नोट होती है उसका जो कलर होता है fluorescent blue होता है याद रखेगा next question number second 50 रुपीज नोट का dimension क्या होता है A option 135 mm x 66 mm B option 120 mm x 66 mm C option 125 mm x 66 mm D option 140 mm x 66 mm ठीक है तो इससे related भी लगातर question क्या किये गए हैं आपसे पूछे गए हैं और इसका जो right answer होगा ये आपका होगा ये option 135 mm x 66 mm याद रखेगा 55 का 50 रुपीज नोट का कितना होगा 135 mm x 66 mm एक चीज मैं यहाँ पर और बता दूं 50 रुपे की नोट 100 रुपे की नोट 500 रुपे की नोट 2000 रुपे की नोट 2000 रुपे की नोट इन सभी का जो चोड़ाई है वो 66 mm ही है जबकि 10 रुपे की नोट और 20 रुपे की नोट की चोड़ाई 63 mm है ठीक है तो लास्ट का याद करने की कोई जरूत नहीं है 50 से लेके 2000 तक 66 mm और 10 और 20 का कितना होगा आपका 63 आसानी से ये तो यादी हो जाएगा बस ये याद करना ठीक है Next question number third 50 रुपीज नोट का मोटिफ क्या हो है A option रानी की वैब B option हैंपी विद चैरियाट C option संट टेमपल इन कोनार्ग D option सांची स्टूब तो बिलकुल जैसका राइट आंसर होगा हैंपी विद चैरियाट ठीक है याद रखी का पूछा गया है 50 रुपीज नोट का जो मोटिफ होता है ठीक है वो हैंपी विद चैरियाट होता है Next question number four 100 रुपीज नोट का कलर क्या होता है A option bright yellow B option lavender C option magenta D option fluorescent blue तो बिलकुल इसका जो राइट आंसर होगा B होगा lavender याद रखीएगा 100 रुपीज की जो नई नोट आ रही है उसका कलर lavender होता है Next question number five 100 रुपीज नोट का dimension क्या होता है तो 135 mm x 66 mm B option 142 mm x 66 C option 125 x 66 D option 140 x 66 तो बिलकुल इसका जो राइट आंसर होगा 142 mm x 66 mm ठीक है 50 का 135 mm होता है और 100 का 142 mm 66 दोनों में common ठीक है Next question number six 100 रुपीज नोट का motive क्या है A option राणी की वैब B option हम्टी विचेरिया C option Sun Temple in Konark D option साची स्तूप तो बिलकुल इसका जो राइट आंसर होगा A होगा राणी की वैब ठीक है राणी की वैब है 100 रुपीज नोट का motive फिर से रिपीट कर रहा हूँ 100 रुपीज नोट का मोटीफ का है राणी की वैब याद रखेगा Next question number seven 200 रुपीज नोट का कलर क्या होता है A option Bright yellow B option Lavender C option Magenta D option Fluorescent blue इसका जो right answer होगा यह होगा आपका Bright yellow ठीक है सारे question से याद कर लिजेगा एक सी दो question आपको इससे मिल जाएंगे 200 रुपीज का नोट का कलर क्या होता है Bright yellow होता है Next question number eight 200 रुपीज नोट का dimension क्या है A option 135 mm into 66 mm ठीक है B option है 142 into 66 C option है 146 into 66 D option है 140 into 66 तो बिलकुल यहाँ पर C option right होगा 146 into 66 mm ठीक है तो हमने 50 रुपीज की नोट का देखा 135 100 रुपीज की नोट का देखा 142 फिर हमने 200 नोट का देखा 146 mm ठीक है सबकी लंबाई चेंज है 14 सबकी क्या है एक ही है ठीक है next question number 9 200 रुपीज का मोटिफ क्या है यह option रैनी की वेब B option हैंप्टी विचेरियो C option Sun Temple in Konark D option सांची इस्तूप 5 seconds दे रहा हूँ इसके लिए आप comment है चैट में राइट आंसर आने लगा बिल्कुल ध्यान किएगा इसका D option राइट होगा जिन स्टूइनेट्स ने D बोला है बहुत बढ़िया सांची का स्तूप बना होता है 200 रुपे की नोट पर क्या सांची का स्तूप 200 रुपे की नोट पर बना होता है इसलिए D option इसका राइट होगा नेक्स्ट कोशन नमबर 10 500 रुपीज नोट का कलर क्या होता है A option ब्राइट येलो B option लेवेंडर C option स्टोन ग्रे D option फ्लूरसेंट बिल्यू तो बिल्कुल इसका 200 रुपीज नोट का डाइमेंशन क्या है A option है 135 इंटो 66 B option है 142 इंटो 66 C option है 146 इंटो 66 और D option है आपका 150 इंटो 66 तो इसका जो राइट आंसर होगा D होगा 150 mm इंटो 66 mm ठीक है तो उमीद है याद हो गया होगा 50 का 135 200 का 100 का 200 का 146 और 500 का 150 ठीक है बस और विद क्या है सबकी सेम Next question नमबर 12 500 रुपीज का मोटिफ क्या है तो यह option है Rani की वैब B option है Hampty with Chariot C option है Sun Temple Sun Temple Konark D option Red Ford with National Flag तो बिलकुल आप लोगों ने देखा होगा 500 रुपी की नोट पर लाल किला बना होता है साथ ही साथ उस पर भारती जंडा भी होता है Indian Flag भी होता है National Flag भी होता है तो बिलकुल D option Right होगा Red Ford with National Flag Next question 13 2000 रुपीज नोट का कलर क्या होता है A option Bright Yellow B option लेवेंडर C option Stone Gray और D option Magenta तो बिलकुल इसका जो Right answer होगा ये D होगा Magenta होता है ठीक है ध्याने के 200 2000 रुपे की नोट का कलर Magenta होता है 200 रुपे की कलर का Bright Yellow होता है 500 की नोट का कलर Stone Gray होता है और आपका 100 रुपे की नोट का कदर Lavender होता है सभी पॉइंट्स याद कर लिजेगा जल्दी से 14 2000 नोट का Dimension क्या होता है तो बिलकुल इसका जो Dimension होगा 166 mm into 66 mm ठीक है 166 into 266 mm 2000 रुपे नोट का क्या होता है Dimension होता है याद कर लिजेगा ठीक है नेक्स्ट कोशन नमबर 15 2000 रुपे नोट का Motive क्या है तो बिलकुल इसका जो है Marsh Mission है ठीक है B option राइट होगा 2000 रुपे की जो बात करें नोट पर Marsh Mission है मंगल यान है ठीक है याद रखिएगा बहुत बार पूछा गया है यादा कोशन नेक्स्ट कोशन नमबर 16 100 रुपे नोट का कलर क्या होता है ठीक है A option है Bright Yellow B option है Lavender C option है Chocolate Brown D option है Flucent Blue ठीक है ये 10 रुपे नोट है मैंने गलती से 100 बोल दिया 10 रुपे ठीक है Next question number 17 10 रुपे की नोट का dimension क्या होता है बहुत बार पूछा जा चुका है तो क्या होगा भाई A option है 135 into 66 B option है 142 into 66 C option है 146 into 66 D option है 123 into 63 5 seconds है बताएगा Right answer क्या होगा दे रहाएँ चैट में Good बहुत बढ़िया कुछ students का Right answer आने लगा तो बिल्कुल ध्यान लखिएगा 123 into 63 mm ठीक है 123 into 63 mm किसका होता है 10 रुपीज नोट का dimension होता है Next question number 18 10 रुपीज नोट का मोटिफ क्या है A option Rani की वे B option MPB चैरियो C option Sun Temple in Conarch D option Red Ford with National Flag तो इसका सूर्य मंदिर होता है Sun Temple in Conarch ठीक है Sun Temple in Conarch क्या है 10 रुपे की नोट का मोटिफ है मोटिफ का मतलब क्या है भाई ये चित्र बना होता है नोट के पीछे साइड उसी को मोटिफ बोलते है तो यहाँ पर क्या बना होता है 10 रुपे की नोट पर सूर्य मंदिर बना होता है जो कि Conarch में है Next Question No.19 RBI ने अभी तक अधिक्तम कितने रुपे की नोट जारी की है A.Option 1,000 B.Option 10,000 C.Option 20,000 D.Option 5,000 गुड़ बताएगा 5 सेकेंट दे रहा हूँ Good बहुत बढ़िया चैट में Right Answer आने लगा है तो बिल्कुल जिसका Right Answer होगा 10 रुपे की नोट जारी की है साथिसाथ अधिक्तम लिमिट भी 10 रुपे की नोट को चाप सकता है और ये जारी भी कर चुका है एक बार ठीक है नोट को बाद में क्या कर लिया गया था समिट कर लिया गया था जैसा मोदी जी ने किय था नोट बंदी वैसा ही पहले भी एक बार होआ था तब 10 रुपे की नोटों को क्या कर दिया गया था बंध कर दिया गया था ठीक है next question number 20 1 रुपी is remote बहुत बढ़िया तो बिल्कुल यह फॉल्स होगा ठीक है एक पॉइंट बोलों सिंपल दिमाग में बैठा लिजेगा एक रुपे की नोट को छोड़कर सभी नोटे जितनी भी है नेक्स्ट कोशन नवर 21st एक रुपे की नोट पर हस्ताच्छर कौन करता है कौन हस्ताच्छर करता है तो भाई यह option वित्त मंत्री भी सब्सक्राइब करेंगे तो सभी को शेयर करना है जो भी शोचल मेडिया प्लेटफॉर्म आप लोग यूज करते हो शेयर करिए ज्यादा से ज्यादा स्टुडेंट्स की हेल्प हो सके ठीक है तो इसका जो राइट आंसर होगा बिल्कुल यह आपका होगा भारत सरकाइब सरकार के वित्त सच्यू ठीक है एक रुपे की नोट पर साइन करता है वो वित्त सच्यू करता है और कौन सा वित्त सच्यू भारत सरकार का जो वित्त सच्यू होगा मतलब वित्त मंतरी का भारत सरकार के जो वित्त सच्यू होगा वो एक रुपे की नोट पर साइन करता है हस क्या करते हैं, sign करते हैं, और ये last question है, नई, इसके बाद एक question और है, सिक्के भारा सरकार जारी करती, तो बिलकुल ये सत्य होगा, याद रखेगा, सिक्के भारा सरकार जारी करती है, और next question ही, आपके लिए homework अभी भी नहीं है, ठीक है, 20 रुपीज नोट का dimension क्या होता है, 135 x 66, B option 142 x 66, C option 146 x 66, D option 126 x 63, तो ध्यान खिएगा, 126 x 63, 10 का होता है, 123 x 63, और 20 का होता है, 126 x 63 mm, ठीक है, next, 10, 20 रुपीज नोट का color क्या होता है, तो ध्यान खिएगा, green yellow होता है, 20 रुपीज नोट का color क्या होता है, green yellow होता है, 10 रुपे की, chocolate brown, flucent blue किसका होता है, भाई, flucent blue आपका 50 रुपीज का note होता है, और 200 रुपीज का bright yellow होता है, आब एक दू बार जैसा ही revise करेंगे, copy पे लिएके सारी चीज़ें याद हो जाएंगी, next question number 25, यह आपके लिए home work रहा, 20 रुपीज नोट का motive क्या है, यह आपको comment करके बताना है, यह आपका answer, आप comment करके बताऊगे, ठीक है, वीडियो कैसा लगा, comment करके जरूर बताईएगा, साथी साथ कोई suggestion हो, या कहीं पे भी problem होता, आप comment करेएगा, जो भी solution होगा, as soon as digital advice की team दोरा आपको provide करा दिये जाएगा, तो मिलते हैं, next session में, नए questions के साथ, goodbye, preparation करते रहेए,